नमस्कार मैं हूँ प्रियां का आप देख रहे हैं विरी टीवी भारत खंडवा जिले के बावडिया काजी गाउं में एक बुजर्ब किसान जुगार का क्रिशी यंत्र बना कर खेती करता है इन्होंने खेती के लिए कभी किसी के सामने हाथ नहीं फेलाए नहीं सरकारी योजना का लाव लिया अपने खेत में ही कुटिया बना कर परिवार के साथ रहकर खेती कर अपना गुजर्बसर करते हैं हम बात करें हैं ग्राम बावडिया काजी के 70 साल के बुजुर किसान बाबुलाल दूबे की जुनके जजबे को देखकर हर कोई दंग रह जाता है इस किसान के पास ना तो बैल है ना ट्रैक्टर और ना ही बिजली लेकिन अपने बारह वर्षिय नाती के साथ जुगार के क्रिशी यंत्र बना कर खेती करते हैं सुअभी मान इतना की गाउ में खेती के लिए कभी किसी के सामने मदद के लिए हाथ नहीं फेलाई मात्र पौने तीन एकड खेत में अपनी पतनी और नाती के साथ खेत में ही घर बना कर रहते हैं इस बुजर की मेहनत को देखकर आसपास के गाउं के किसान भी दंग है बावुलाल दूबे ने अपनी पौने तीन एकर खेत में जुआर बाचरा का बीज बोया हुआ है खरपतवार निकालने के लिए उन्होंने खुद ही जुगार का यंत्र बनाया है सहारा देने के लिए 12 साल का नाती श्रीडाम उनके साथ मौजूत रहता है नाती गाड़ी खीषता है और नाना खरपतवार निकालते है जो यंत्र इन्होंने बनाया है इसे ग्रामिंट क्षित्रों में कोलपा कहते हैं बावुलाल दूबे यह सब कुछ अपने होसलों के बल पर कर पाते हैं पिछले लगभग 50 सालों से वह सीमित संसाधनों में खेती कर जीवन यापन कर रहे हैं उनका एक बेटा भी था लेकिन 28 साल की उम्रों में ही किडिनी खराप होने की वजह से उसकी मौत हो गई बेटे की मौत के बाद भी इनका होसला नहीं तूटा अपने नाती को अपने साथ ही रख कर अपनी खुशहाल जिन्दगी जी रही है किसान बाबुलाल ने बताया कि पहले के दिनों में वह बहुत खुश थे बेटे की बीमारी और इलाज में आर्थिक इस्तती खराब हो गई जब बेटा ही नहीं रहा तो नाती ने उनका साथ दिया अब नाती के साथ ही दोनों पती-पतनी खेत में ही मकान बना कर रहते हैं इस 12 साल के नाती की हिम्मत ही उनके जीने का सहारा बनी हुई है बाबुलाल ने मकान में एक छोटी सी सोलर प्लेट लगा रखी है जिसमें मोबाइल चार्ज हो जाता है और एक दो घंटे के लिए बल्ब की रोशनी मिल जाती है इसी में ही वे खुश हैं मोबाइल पर समाचार भी सुन लेते हैं मनुरंजन के लिए रमायन भी देख लेते हैं इनका कहना है कि खेती को आधुनिक बनाने और बिजली की कमी जरूर खलती है लेकिन आर्थिक इस्तिती ऐसी नहीं है कि बिजली का बिल भरा जा सके ग्रामीर बताते हैं कि बाबुलाल शुरू से ही सौबी मानी रही है वे कभी भी किसी के सामने हाथ नहीं फिलाते है कि छोटे किसानों तक नहीं पहुंच पाती बाबु हुलाल जैसे किसानों को सरकार की योजनाओं की जरूरत है अगे से रसी किस्ता हुआ है जब मेरे हाथ से बनाया मेरे पोने तीने कड़ जामें एक में जवार भूई एक तुखोट पर दे दिया में इससे चारा खतम हो जायागा और फसल को फायदा होगा फसल भी खुली होंगी है बीजे पूरी परियापत होंगी नी पानी किराथ हो यह बयली है यह कम जेगा में तो 5-7 साल एक काम कर रहा हों यहाद से सब हाथ से हाथ चली त्यान्त्र है मेरा मेरा साद की बच्चा है बस ओने अपा यह लड़की गड़का है यह दो दिन के अंदर इये ट्यरे कड़े हाथ चली त्यांत्र कोलप इसको यह अपन ने अपने नहीं पानी किरा तो बड़ी मुसीले दो बोरे हैं, तीन बोरे हद्ध हो गई दीविका कोई साध्यान नहीं है, अपने को पेंशन मिलती है, 600 रुपए उस पर कही गाणी धखती है, कई यह से फाइदा होता है, बस यह क्या है, तीडिल भुगा लिया, और आच यली यंतर से काम चल ला है, अपने भी निन्दे करेंगे आच से, खुदी, फिरब तीन जने हैं, बुडिया और दो हाम